है ना? potential क्या होता है? ताकत, कितना कितना आप में कितना potential है, आप में कितनी ताकत है, तो इसकी कितनी ताकत होगी? कुछ ऐसा सा होता है ये वैन डी ग्राफ जनरेटर, ठीक है। तो hello and welcome back to Physicher. आज हमें लेक्चर सेकंड चालू करना है electricity वाले चैप्टर का। इससे पहले हम एक लेक्चर कर चुके हैं जिसमें हमने electricity की एस्पेक्ट देखी थी, या फिर electricity को स्टार्ट किया था इंट्रोडक्शन से, और electricity के रूट्स देखे थे कि जड़ें कहाँ कहाँ पे भैया इसकी, कि ये electricity आई कहाँ से, है ना, electricity का ओरिजिन कहाँ से, कहाँ से है, चार्जेस से होती है electricity. मतलब बेसिक चीज क्या है, चार्ज, है ना। कोई न्यूबॉर्न बेबी होता है तो सबसे पहले उसका नाम देते हैं या फिर उसका नामकरण करते हैं, फिर वो आगे और भी चीजें अकॉम्प्लिश करता है। एकदम स्टार्ट बेसिस पे तो हमारे पास में एक न्यूबॉर्न बेबी होता है ना, फिर वो बाद में डेवलप होता है। तो हमारे पास में ये न्यूबॉर्न बेबी है चार्ज, मतलब कि इस चार्ज से सारी कॉम्प्लेक्सिटीज क्रिएट होती है इस electricity में। और हमारा जो आगे वाला चैप्टर है मैग्नेटिज्म या फिर magnetic effect of electric current, वो भी इसी चीज से होता है, ठीक है। सो यहाँ तक मुझे electricity का बेसिस पता चला कि चार्ज क्या होता है और चार्ज से क्या-क्या सिग्निफिकेंस, चार्ज के क्या-क्या सिग्निफिकेंस होते हैं, है ना। दो तरीके के चार्ज होते हैं, पॉजिटिव और एक नेगेटिव। कम नहीं होते वो एक दूसरे के, मतलब पॉजिटिव वाला ज्यादा नहीं होता है, नेगेटिव वाला कम नहीं होता है। मतलब ये एक डिस्टिंग्विशिंग फैक्टर है दोनों चार्जेस के बीच में। एक चार्ज ऐसा है तो एक चार्ज, दूसरा चार्ज उसका बिल्कुल ऑपोजिट है, है ना। एक पॉजिटिव है तो दूसरा नेगेटिव है, ठीक है। तो एक पॉजिटिव है तो दूसरा नेगेटिव, मतलब एक है हमारे पास में एक फैक्टर प्लस का, मतलब एक कुछ फैक्टर है, तो अगर दूसरा नेगेटिव है और उतना ही फैक्टर है तो उन दोनों का वैल्यू सेम है, लेकिन एक दूसरे के ऑपोजिट है, है ना, एक दूसरे के ऑपोजिट है। यहाँ तक मुझे आई बात समझ में। तो चार्ज का बेसिस मुझे पता चला कि चार्ज होता क्या है, और पॉजिटिव नेगेटिव तरीके के दो चार्ज होते हैं, और किसी भी एक मटेरियल में दो चार्ज प्रेजेंट होते हैं, या फिर एटम्स में ये चार्ज के, चार्ज का मेन जो भी चार्ज की फंडामेंटल यूनिट है वो, मतलब फंडामेंटल चीजें है वो कहाँ से आती है, चार्ज कहाँ से निकलता है, इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन से। मतलब बेसिक चीज क्या है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, सबसे छोटी क्वांटिटी जिससे हम चार्ज को मेजर करते हैं, प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन के ऊपर होता है नेगेटिव चार्ज और प्रोटॉन के ऊपर होता है पॉजिटिव चार्ज। एक इलेक्ट्रॉन पे कितना, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb charge. Coulomb क्या है, चार्ज को मेजर करने की यूनिट। नेगेटिव में minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और प्रोटॉन में भी उतना ही होता है लेकिन प्लस की फॉर्म में। देखो फैक्टर सेम है लेकिन उधर प्लस है और इधर माइनस है, मतलब कि ये बताना चाह रहा है कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज जो होता है वो होता है नेगेटिव और प्रोटॉन के ऊपर होता है पॉजिटिव। यहाँ तक आई बात समझ में। ये खाली एक साइन कन्वेंशन है, उसको एक लिया तो उसको बिल्कुल ऑपोजिट लेना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ तक मुझे आया बस समझ में आया कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर या फिर फंडामेंटल क्वांटिटी या फिर फंडामेंटल एंटिटीज जो है जो चार्ज को मेजर करती है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स। एक और होते हैं न्यूट्रॉन जिनके ऊपर जीरो चार्ज प्रेजेंट होता है। ऐसे तीन तरीके के होते हैं चार्ज, पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल, है ना। पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल। न्यूट्रल कैसे, पॉजिटिव नेगेटिव को मिला दो सेम क्वांटिटी में, न्यूट्रल बन जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। तो किसी भी बॉडी में तीन तरीके के चार्ज प्रेजेंट हो सकते हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव और ज़ीरो, है ना। और इस यूनिवर्स में, यूनिवर्स में मेरे पास में दो तरीके के चार्ज है, एक है पॉजिटिव और नेगेटिव। ये तीन तरीके के चार्ज बनाते चार्ज के टाइप, पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल, ठीक है। अब न्यूट्रल में मेरे पास में दोनों का मिक्सचर होगा सेम क्वांटिटी में। यहाँ तक आई बात समझ में? तो थियोरेटिकली तो हमने ये समझ लिया कि चार्ज होते हैं, चलो ठीक है मैंने मान लिया। अब हम थोड़ा और आगे जाते हैं, या फिर इस रियल लाइफ में हमने हमें जो दिख रहा है उसको भी तो पढ़ना पड़ेगा ना भाई। ये चार्ज हम अंदर तो चले गए, एटम के अंदर, इस फंडामेंटल रूट्स के अंदर तो चले गए, लेकिन हमें ये सारे जो फिनोमिना दिख रहे हैं, लाइट चल रही है, ये स्विच ऑन करूंगा तो ये लाइट चल जाएगी, है ना। तो ये सारे फिनोमिना जो हमें दिख रहे हैं उनका भी तो हमें बेसिस देखना पड़ेगा, या फिर ये कैसे काम करते हैं वो भी तो देखना पड़ेगा ना। तो सबसे पहले मैं आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन बताता हूँ, फिर हम आगे चलते हैं। चलो, ये तो वैन डी ग्राफ जनरेटर होता है, ये हमारे पास में ट्वेल्थ क्लास में आता है ऑल्दो, लेकिन मैं आपको इसी क्लास में बताना चाहता हूँ क्योंकि आप देख देखोगे या फिर आप, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि चार्जेस या फिर इन Electricity का क्या क्या कितना अच्छा अच्छा सिग्निफिकेंस होता है। सो, अभी तो ये काम कर नहीं रहा है। मैंने पिछले एक फाइव मिनट संडेज वाली वीडियोस में, एपिसोड थर्ड में शायद, एपिसोड थर्ड में वैन डी ग्राफ जनरेटर को बताया था, ये रही वीडियो आप देख सकते हो। अभी तो इसके अंदर बेल्ट का कुछ डिसफंक्शन हो गया, फिर बेल्ट काम नहीं कर रही ढंग से, तो इस वजह से अभी चल नहीं रहा है। बाकी काम करता था, है ना। वीडियो देख रहे होगे आप, इसमें अब हाँ, यहाँ पे हाथ रखते हो तो वो सारे पेपर क्लिप्स मेरी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, है ना। तो ये चार्ज का सिग्निफिकेंस है, है ना, ये चार्ज का सिग्निफिकेंस है और Electricity का सिग्निफिकेंस है। यहाँ से Electricity चल रही है, यहाँ पे भी चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, Electricity मतलब इलेक्ट्रिक चार्जेस ट्रांसफर हो रहे हैं, तो यहाँ पे एक चार्ज का कुछ सिग्निफिकेंस दिख रहा है, फिजिकल सिग्निफिकेंस, है ना, फिजिकल सिग्निफिकेंस दिख रहा है। तो यहाँ तक मुझे समझ में आया कि चार्ज का क्या रोल होता है, ठीक है। चलो मैंने मान लिया। अब मैं एक और डेमोन्स्ट्रेशन बता देता हूँ आपको जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं Electric current की तरफ। वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो हमारे इस पूरी दुनिया में Electricity को गवर्न करता है, ठीक है। तो ये रहा मेरे पास में एक प्लास्टिक की रॉड। प्लास्टिक की रॉड से मैं क्या करूंगा, जो हम बचपन में करते थे, कंघे से हमारे बाल को रब करते थे और पेपर पीसेस को अट्रैक्ट करते थे, या फिर स्केल को रब करते थे स्कूल में, फिर पेपर पीसेस को अट्रैक्ट करते थे, फिर टीचर आके मारती थी, है ना। तो इसको मैं क्या करूंगा, इसको मैं एक वुलन, मतलब कि एक एक कंबल होगी मेरे पास में, एक कंबल से रब करूंगा। कंबल से रब करने से क्या होगा, इनके बीच में फ्रिक्शन की वजह से भी चार्ज ट्रांसफर होते हैं, पता है, फ्रिक्शन की वजह से देखो दो तरीके के या फिर तीन तरीके के मेजर टाइप के मटेरियल होते हैं, वो हम, मैं आपको इस डेमोन्स्ट्रेशन के बाद में बताता हूँ, ठीक है। चलो अब मैं क्या करूँगा, इसको रब करूँगा तो क्या होगा, चार्ज ट्रांसफर होंगे। इसमें कुछ चार्ज है और इसमें कुछ चार्ज है। अभी क्या है, ये दोनों न्यूट्रल है, ना तो अट्रैक्शन हो रहा है ना तो रिपल्शन हो रहा है, है ना। तो इसमें भी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की क्वांटिटी कम है और इसमें भी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की क्वांटिटी कम है। मैं निकाल क्या सकता हूँ या फिर डाल क्या सकता हूँ, इलेक्ट्रॉन या फिर प्रोटॉन, है ना, इलेक्ट्रॉन या फिर प्रोटॉन निकाल सकता हूँ। तो मैं जब इसको रब करूंगा तो आ, कुछ कुछ फ्रिक्शन की वजह से ऐसा होगा कि इसके इलेक्ट्रॉन या तो इसमें आ जाएंगे या फिर इसके इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएंगे, है ना। तो इसमें कुछ एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, है ना। तो अगर मैं इसको रब करता हूँ, देखना, तो मैंने इसको रब किया। अब क्या करूंगा मैं, इस पॉलीथीन को इसकी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करूंगा। ये देखना, ये देखो अट्रैक्ट हो गई, मैंने कुछ नहीं किया है। यहाँ पे देखो एकदम आराम से बैठी हुई है, ये देखो, है ना, ये देखो भैया, ठीक है। तो ये होता है चार्ज का सिग्निफिकेंस, है ना। अब मैं इसको और रब करूंगा तो यहाँ पे गूजबम्प्स होते हैं ना हमारे, गूजबम्प जैसे आपको ऐसे दिखने लग जाएगा यहाँ पे, और रब करूंगा तो, तो ये होता है चार्ज का सिग्निफिकेंस। अब मैं ऐसा अगर किसी मेटल के साथ में करता ना तो नहीं होता, मेटल के साथ में करता और मैं ऐसे ग्राउंडेड रहता ना तो नहीं होता ऐसा। ऐसा क्यों हो रहा है मैं आपको बताता हूँ इसकी रीज़न। मेरे पास में इस यूनिवर्स में, चलो इन वैन डी ग्राफ भैया को तो हटा देते हैं अब हम, मैं आपको रन तो करके बता ही देता हूँ। चलो देखो ये वैन डी ग्राफ जनरेटर है और मैंने इसको जब चालू किया तो ये ऐसे घूमता है, ठीक है, ये ऐसे घूमता है। तो इसमें आ, कुछ चार्ज ट्रांसफर होते तो ऐसा इसका सिग्निफिकेंस दिखता है मुझे, है ना। चलो ऊपर से भी बता ही देता हूँ मैं, कुछ ऐसा सा होता है ये वैन डी ग्राफ जनरेटर, ठीक है। ये मैंने पिछले साल बनाया था, ये मैंने पिछले साल बनाया था जब मैं ट्वेल्थ नहीं पिछले से वन पॉइंट फाइव ईयर्स पहले पहले बनाया था जब मैं ट्वेल्थ क्लास में था, है ना। तो ये रहा था हमारा, ये था हमारे पास वैन डी ग्राफ जनरेटर। अब हम कहाँ पे थे याद है आपको? हम थे टाइप्स ऑफ मटेरियल्स पे, है ना। हमने देखा था कि प्लास्टिक की रॉड को ऐसे रब किया वुलन से, वुलन किसी भी मटेरियल से, तो वो अट्रैक्ट करने लगी पॉलीथीन को, ठीक है। तो यहाँ तक तो मुझे समझ में आया, ये चार्जिंग होती है फ्रिक्शन की वजह से, ठीक है, चार्जिंग होती है फ्रिक्शन की वजह से। हम हमारा लेक्चर चालू करते हैं, ये तो होगी सारी रामायण हमारी चार्ज के सिग्निफिकेंस को बताने की, है ना, चार्ज के सिग्निफिकेंस को बताने की रामायण हो गई। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं टाइप्स ऑफ मटेरियल्स पे कि मटेरियल किस किस तरीके के हो सकते हैं on the basis of electricity, ठीक है।
देखो भाई, मटेरियल मेरे पास में, मटेरियल है ना, मटेरियल मेरे पास में तीन तरीके के होते हैं, ठीक है। मटेरियल मेरे पास में तीन तरीके के होते हैं on the basis of electricity. अब किस बेसिस पे डिवाइड कर रहा हूं मैं ये मटेरियल? देखो मैंने क्या बोला था कि इलेक्ट्रॉन चार्ज का ट्रांसफर जो होगा या फिर चार्ज का जो भी लेन देन होगा या फिर किसी भी मटेरियल में इलेक्ट्रॉन्स है ना, इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रॉन की वजह से चार्ज ट्रांसफर होगा, है ना। तो अब मटेरियल, कोई भी मटेरियल या फिर इस यूनिवर्स में या फिर इस सराउंडिंग में मटेरियल जो है मेरे पास में, इस इलेक्ट्रॉन को अलग-अलग तरीके से आ, मतलब बिहेव करवाते हैं या फिर अलग-अलग इलेक्ट्रॉन को अलग-अलग तरीके से ट्रीट करते हैं। कोई मटेरियल ऐसे होते हैं, कोई मटेरियल ऐसे होते हैं जिनके एटम्स जो होते हैं ना, जिनके एटम्स जो होते हैं वो इनके इलेक्ट्रॉन को फ्री फ्री टू मूव कर देते हैं, मतलब कि जाओ भैया खेलो कूदो, है ना। मतलब कि ऐसी फैमिली है जिसके बच्चों को बोल देते हैं हाँ भाई बाहर जाके खेलो, है ना, बाहर जाके खेलो। और कुछ कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जो कभी कभी बोलते हैं कि आ, हाँ थोड़ी देर जाके खेलो, मतलब मार्क्स अच्छे आ जाए तो आप जाके खेलो और मार्क्स अच्छे नहीं आए तो आप घर में बैठे रहो, पढ़ाई करो, है ना। इलेक्ट्रॉन्स को बोल दिया कि बाहर जाके खेलो, आ, आराम से जाओ बाहर और जो भी करना है आपको करो, खेलो, ठीक है। और कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं एकदम रिस्ट्रिक्टेड पेरेंट्स जो कि मटीरियल इलेक्ट्रॉन्स को बाहर जाने ही नहीं देते, घर के बाहर निकलने नहीं देते, खेलने ही नहीं देते, है ना। तो on the basis of this, इस बेसिस के ऊपर मटेरियल्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। तीन कैटेगरी में कैसे? मेरे पास में देखो types of material, types of material on the basis of electricity. Electricity के बेसिस पे मैंने तीन टाइप के मटेरियल डिवाइड कर रखे। ऑल्दो हमारे पास में मेजरली तो दो ही होते हैं, लेकिन अभी मैं आपको थोड़ा सा हायर एडवांस लेवल के लिए लेवल के लिए बता रहा हूँ, है ना। अब देखो तीन तरीके के हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। पहला क्या होता है, जो कि इलेक्ट्रॉन को फ्री टू मूव कर देता है, है ना। पहला क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को फ्री टू मूव कर देता है। तो पहला क्या है, allows electron to move freely, ठीक है, allows electron to move freely. दूसरा नंबर पे क्या था, सेकंड नंबर पे माइल्ड, है ना, अच्छे मार्क्स आएंगे तो ही, है ना, allows एट स्पेसिफिक कंडीशंस, ठीक है। और तीसरे नंबर पे क्या था, थर्ड नंबर पे बिल्कुल ही नहीं, भैया घर में बैठे रहो, कुछ नहीं करना है, है ना। तो doesn't allow, does not allow electron to move freely. अब कहाँ पे फ्रीली मूव करेंगे, उस एटम के, सॉरी उस मटेरियल के अंदर, इलेक्ट्रॉन जो है वो उस मटेरियल के अंदर फ्रीली मूव करते रहेंगे, ठीक है। तो allows electron to move freely, specific condition पे अलाउ करता है और अलाउ ही नहीं करते। तो जो अलाउ करते हैं, भाई जाओ खेलो कूदो दुनिया को एक्सप्लोर करो, वो होते हैं कंडक्टर्स। जो माइल्डली स्पेसिफिक कंडीशन में बोलते हैं वो होते हैं सेमीकंडक्टर्स। और जो बिल्कुल ही नहीं बोलते या फिर बिल्कुल ही आ, नहीं मना कर देते बाहर जाने के लिए, वो होते हैं इंसुलेटर्स। तो मेजरली तीन टाइप के मटेरियल, एक और सुपर कंडक्टर्स भी होते हैं तो उसकी बात नहीं कर रहे हम, कंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स। तो हमारे पास में electricity को कंडक्ट करेंगे, electricity कंडक्ट कैसे होगी, चार्जेस के ट्रांसफर से या फिर इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट से। उस मटेरियल में अगर इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होगा तो उसमें electricity कंडक्ट होगी, ठीक है। Electricity एक तरीके की एनर्जी है, तो electricity कंडक्ट होगी। तो जो electricity को कंडक्ट करते हैं वो, वो कंडक्टर्स, जो electricity को कंडक्ट नहीं करते वो इंसुलेटर्स, और जो स्पेसिफिक कंडीशंस में कंडक्ट करते हैं वो सेमीकंडक्टर्स, ठीक है। अब थोड़े से एग्जांपल्स ले लेते हैं। इसके एग्जांपल्स हो गए कॉपर हो गया, आयरन हो गया, है ना, और क्या हो गया, सिल्वर हो गया, एक्सेट्रा, ठीक है, बेसिकली मेटल्स। और इधर स्पेसिफिक कंडीशन मतलब सेमीकंडक्टर्स में एक एग्जांपल आता है मेरे पास में, सिलिकॉन। ये लैपटॉप्स के प्रोसेसर्स में बहुत यूज होता है। इसका इंसुलेटर्स का एग्जांपल अभी हमने देखा था, प्लास्टिक हो गया, वुड हो गया, और क्या हो गया, और जैसे आ, और एग्जांपल ले तो पेपर हो गया, एक्सेट्रा, ठीक है। ये मार्कर हो गया। ऐसे कोई भी कंडक्ट, कोई भी ऐसी चीज जो electricity को कंडक्ट नहीं करती है वो मेरे पास में होती वो मेरे पास में होती इंसुलेटर्स। जो कंडक्ट करती है वो कंडक्टर्स, जो कंडक्ट करती है वो कॉमन सेंस ही बता दो ना, जो कंडक्ट करती है वो कंडक्टर्स होंगे, है ना, और जो नहीं करेगी वो इंसुलेटर्स हो जाएंगे, और जो माइल्डली करेगी आधा आधा मतलब स्पेसिफिक कंडीशन में वो सेमीकंडक्टर्स, ठीक है। तो तीन तरीके से मैंने डिवाइड किया इन मटेरियल्स को, जो electricity कंडक्ट करेंगे, जो माइल्डली करेंगे और जो बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ठीक है। चलो ये तो हो गया मेरे पास में electricity का कंडक्शन, मतलब कि चार्जेस का कंडक्शन किसमें, उस मटेरियल में, ठीक है। अब मार्कर नहीं, नहीं डस्टर जी कहाँ गए, वो रहे। अब मेरे पास में एक अगला टॉपिक है जो कि है Electric current. अब Electric current क्या होता है भैया? मेरे पास में क्या बोला था मैंने कि कंडक्टर जो electricity कंडक्ट करेंगे वो, अ, कंड-, मतलब, अ, जो electricity कंडक्ट करेंगे वो कंडक्टर्स, जो नहीं करेंगे इंसुलेटर्स, और जो माइल्डली करेंगे वो सेमीकंडक्टर्स। अब मैं कंडक्टर्स की बात करता हूँ कि जो electricity कंडक्ट करेंगे। अब electricity कैसे कंडक्ट करेंगे? चार्जेस को ट्रांसफर करके। देखो मेरे पास में मान लो एक कंडक्टर है, ये मेरे पास में एक कंडक्टर आ गया। मैंने बेसिकली एक मेटल का वायर ले लिया जो कि कंडक्टर था, तो मैंने एक मेटल का वायर ले लिया। तो उसने क्या किया, यहाँ से यहाँ तक उसने चार्ज ट्रांसफर किया, फिर चार्जेस को कंडक्ट करवाया, ठीक है, चार्जेस को कंडक्ट करवाया। चार्जेस को कंडक्ट कैसे करवाया? उसने इलेक्ट्रॉन्स को कंडक्ट करवाया। इलेक्ट्रॉन्स को कंडक्ट करवा लिया भैया, तो चार्जेस को कंडक्ट करवा लिया, उससे तो यही बोला, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक मान लो इलेक्ट्रॉन्स गए, उनको कुछ टाइम लगा यहाँ से यहाँ तक जाने में टी, ठीक है, उसको यहाँ से यहाँ तक जा, जाने में टाइम लगा टी, और इसने टोटल चार्ज ट्रांसफर किया, इसने टोटल चार्ज यहाँ से यहाँ तक ट्रांसफर किया कितना, क्यू, क्यू कूलॉम, ठीक है। कोई भी एक स्पेसिफिक क्वांटिटी ले ली चार्ज की मैंने, उतना इसने टी टाइम में ट्रांसफर किया, ठीक है, टी टाइम में ट्रांसफर किया। तो मेरे पास में Electric current क्या होता है? Electric current क्या होता है? Electric current is the rate of flow of charge. भाई एक टाइम इंटरवल में कितना चार्ज फ्लो हो गया उसको मैं बोलता हूँ Electric current, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला कैसे लिखें, एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में कितना चार्ज फ्लो हो गया उसको मैं बोलता हूँ Electric current. तो बेसिकली हम रेट को मेजर कर रहे हैं, है ना, उसकी कितनी, उसने, उसका कितना फ्लो है, उसका कितना, उसने, उसकी कितनी स्पीड है उस चार्ज के फ्लो की, है ना। तो मेरे पास में अगर मैं करंट को आई से डिनोट करता हूँ या फिर कैपिटल आई छोटा आई, तो आई क्या होगा, क्यू अपॉन टी, मतलब कि rate of flow of charge. ये होता है मेरे पास में मेजरमेंट ऑफ करंट, ठीक है। इधर से इधर कितना इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहा है या फिर कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन, अभी आपको थोड़ा सा मिथ क्लियर होगा, कितना चार्ज फ्लो हो रहा है उसको मैं बोलता हूँ Electric current, ठीक है। अब इसको मेजर करने की क्वांटिटी होती है या फिर मेजर करने की यूनिट होती है, ऐसा यूनिट होती है इसकी ऑफ मेजरिंग करंट और Electric current is ampere, इसको डिनोट करते हैं कैपिटल ए से, ठीक है। एम्पियर, अ, एम्पियर ने दी, दिया था ये कॉन्सेप्ट, तो उनके नाम पे एम्पियर, मतलब ट्वेल्थ क्लास में आप पढ़ोगे एम्पियर सर्किटल लॉ, तो उन्होंने ऐसा कुछ दिया था, तो उनके नाम पे यूनिट पड़ गई Electric current की। तो I equals Q upon T, ठीक है, यहाँ तक आई बात समझ में। अब इसमें थोड़ा सा झोल है, इसमें थोड़ा सा झोलमाल है। क्या है कि उन्होंने बोला कि इलेक्ट्रॉन का, अ, कंडक्शन, इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन मैं बोलूँगा कि फ्लो ऑफ चार्ज है, लेकिन उन्होंने देखो हो क्या रहा है कि इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन किधर से किधर हो रहा है, इधर से इधर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन किधर से किधर हो रहा है, इधर से इधर। तो मैं क्या बोलूँगा, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन किधर हुआ, फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, ठीक है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन किधर हुआ, फ्रॉम लेफ्ट, लेफ्ट टू राइट। लेकिन, लेकिन मैं क्या बोलूँगा, करंट का जो फ्लो हुआ वो राइट से लेफ्ट हुआ। अब ये हमेशा ध्यान रखना कि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑपोजिट होता है फ्लो ऑफ करंट के। ये एक साइन कन्वेंशन है, ये एक साइन कन्वेंशन है, खाली एक, अ, सहूलियत के हिसाब से हमारे लिए, अ, एक साइन कन्वेंशन लिया है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है, हम बैटरी में पॉजिटिव से नेगेटिव, मतलब सारी चीजें चेंज हो जाती है उसमें, है ना। इलेक्ट्रॉन में पॉजिटिव से नेगेटिव, अ, करंट को फ्लो करवाते हैं, है ना, और इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं नेगेटिव से पॉजिटिव में, है ना। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ से यहाँ पे जा रहे हैं फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, तो मैं करंट को क्या बोलूँगा, वो जा रहा है राइट से लेफ्ट में, तो डायरेक्शन एकदम ऑपोजिट होती है। The direction of flow of electric current is opposite to the flow of electrons. ये एक प्रॉपर साइन कन्वेंशन है, ठीक है, प्रॉपर साइन कन्वेंशन। इसको, अ, सेम रख देते तो सारी जो भी आगे आने वाली वैल्यूज होगी ना, उसमें हमें एक नेगेटिव साइन लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमने ऑपोजिट कर दिया केस, है ना। तो यहाँ से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो हो रहा है और वहाँ से यहाँ पे करंट का फ्लो हो रहा है, Electric current का फ्लो। तो Electric current मुझे समझ में आया क्या है, rate of flow of charge, ठीक है, rate of flow of charge. यहाँ तक मुझे आई बात समझ में। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब, अब मेरे पास में आपके लिए एक सवाल है, या फिर आपका मेरे लिए सवाल होगा कि भैया, अ, flow of, flow of charge तो हो गया, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन तो हो गया कि कंडक्टर क-, इलेक्ट्रॉन को कंडक्ट करते हैं या फिर चार्ज को कंडक्ट करते हैं, चार्ज को फ्लो करवाते हैं या फिर चार्ज फ्लो हो रहा है कंडक्टर्स में, लेकिन ये फ्लो हुआ कहाँ से, किसी ने थप्पड़ मारा क्या इन इलेक्ट्रॉन्स को एटम्स में से? तो ये इलेक्ट्रॉन होता, ये इलेक्ट्रॉन का कंडक्शन होता कैसे, या फिर इनको कौन पुश करता है, इनको कौन पुश करता है कि भैया ये यहाँ से यहाँ पे जा रहे हैं, वहाँ से यहाँ पे आ रहे हैं, करंट का फ्लो इधर है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो इधर है, तो भैया ये फ्लो आया कहाँ से, है ना, कि ये फ्लो का क्या रीजन है। तो इसका अगला टॉपिक है हमारे पास में electric potential and electric potential difference. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, या फिर, अ, ये एक तरीके का थोड़ा सा मतलब एक अजीब सा कॉन्सेप्ट है, है ना, ये एक अजीब सा कॉन्सेप्ट है। जब आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे तो थोड़ा बहुत क्लियर होगा। अभी मैं क्लियर करने की कोशिश करता हूँ, बहुत अच्छा सा है, ज़्यादा मतलब इतना डिफिकल्ट भी नहीं है। मैं आपको क्लियर करने की कोशिश करता हूँ बहुत आसान सी लैंग्वेजेस में, ठीक है। क्योंकि जो कॉन्सेप्ट हमारे पास में ट्वेल्थ क्लास में है ना, कुछ कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट है जो ट्वेल्थ क्लास में है हमारे पास में, वो इस साल नहीं है टेंथ क्लास में, तो उनका हमें यूज़ लेना पड़ेगा, उन वर्ड्स का यूज़ लेना पड़ेगा। अ, लेकिन उन वर्ड्स जो हमारे पास में वो वर्ड्स है, इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया, इलेक्ट्रिक potential हो गया, या फिर इलेक्ट्रिक potential एनर्जी हो गया, तो वो सारे जो हाई फाई वर्ड्स है उनका हम यूज़ ना लेके थोड़े बहुत रैंडम वर्ड्स लेंगे यूज़ में, ताकि हमें अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो देखो भैया, चलो मैं यहाँ तक, अभी तक मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताता हूँ या फिर एक स्टेटमेंट देते हैं हम कि मैंने बोला कि यहाँ से यहाँ तक इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं, तो मैं एक, एक प्रॉपर चीज़ बनाता हूँ या फिर एक प्रॉपर डायग्राम बनाता हूँ ताकि हमें पता चले कि इलेक्ट्रॉन का फ्लो कैसे हो रहा है, ये, ये करंट का फ्लो कैसे हो रहा है, या फिर हमारे पास में कंपोनेंट्स कैसे काम करते हैं, जो हम देख रहे हैं ना, लाइट चल रही है, ये सारी चीज़ें। तो ये मेरे पास में मान लो एक वायर है, यहाँ पे एक वायर है, यहाँ पे मैंने लगा दिया एक बल्ब, ठीक है, एक बल्ब लगा दिया, एक बल्ब लगा दिया मैंने, ठीक है, एक बल्ब का साइन ऐसे। अभी हम सर्किट डायग्राम में सारे वो कंपोनेंट्स भी देख लेंगे, है ना। तो ये मेरे पास में एक बल्ब है और ये यहाँ से वायर जा रहा है, यहाँ से एक चीज़ लगाई मैंने, पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव भी अभी समझ में आ जाएगा, और ये क्या साइन है ये भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ पे हो रहा है इलेक्ट्रॉन करंट का फ्लो और इस डायरेक्शन में हो रहा है इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का फ्लो इस डायरेक्शन में नेगेटिव से पॉजिटिव, क्योंकि नेगेटिव को रिपेल करता है ना, नेगेटिव रिपेल करता है इलेक्ट्रॉन को, नेगेटिव चार्ज है वैसे भी, तो नेगेटिव जाएगा पॉजिटिव की तरफ, और करंट कहाँ से जाएगा, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन है। और बल्ब करना चालू कर देगा ग्लो, बल्ब चालू करने लगेगा, ग्लो चालू, ग्लो करने लगेगा। तो, तो मैं आपको बैटरी भी बता ही देता हूँ, एक सेकेंड। ये ऐसी कुछ होती है, ये जो चीज़ है ना, ये हमें अभी मैंने बोला था बैटरी, तो ये हमारे पास में कुछ चीज़ है ना, बैटरी या फिर सेल, तो ये ऐसे कुछ दिखते हैं। हमारे ये तो चलो भैया क्या बता रहे हो आप, ये तो हम रोज ही देखते हैं हमारे सेल रिमोट में लगे हुए टीवी के। तो ये हमारे पास में होता है सेल, इसको हम ज्वाइन करते हैं तो बैटरी बन जाती है। अब ये काम क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है?
ये जो है ना हमारे पास में ये सेल जो भी है, ये चीज, ये महाशय, ये इसको ये दे रहे हैं इलेक्ट्रिक, ये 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 इसको ये दे रहे हैं। अब ये काम करता है, ये जो हमें मैंने बोला ना भैया कैसे जा रहे हैं, ये फ्लो ऑफ चार्ज क्यों हो रहा है, ये क्या मतलब ये धक्का कौन दे रहा है, ये इनको थप्पड़ कौन मार रहा है उधर जाने के लिए, तो ये ये महाशय है ना, ये इसको थप्पड़ दे रहे हैं, ये इसको थप्पड़ मार रहे हैं इधर से इधर जाने के लिए, या फिर इन इलेक्ट्रॉन्स को इधर से इधर पुश करने के लिए ये महाशय इलेक्ट्रिक potential difference हेल्प करता है इस चार्ज को ट्रांसफर करने में या फिर फ्लो ऑफ चार्ज करवाने में, चार्ज का फ्लो करवाने में। अब ये कैसे करता है वो मैं अभी आपको बताता हूँ। देखो, सो बैटरी लो हो गई थी, इस वजह से मेरे को बीच में रुकना पड़ा। तो अब हम जाते हैं थोड़ा सा आगे, Electric current को, जो हमने देखा ना कि चार्ज मूव कर रहे हैं यहाँ से यहाँ, इलेक्ट्रॉन जा रहा है इधर से यहाँ से यहाँ पे, तो वो किस रीजन से जा रहा है, कौन धक्का दे रहा है, फिर कौन थप्पड़ मार रहा है भैया उनको, उन इलेक्ट्रॉन को जो वो इधर से उधर जा रहे हैं, या फिर Electric current का फ्लो कैसे हो रहा है, है ना। तो हमने ये देखा था कि या तो ये potential difference ये काम कर रहा है या फिर ये इलेक्ट्रिक potential काम कर रहा है, दोनों में से एक चीज है, मतलब दोनों एक ही चीज है, अभी थोड़ी देर में आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो potential difference है और इलेक्ट्रिक potential है, इनका मतलब क्या होता है। सबसे पहले तो potential की बात आ गई, तो potential मतलब क्या है, ताकत, है ना। potential का हिंदी मतलब क्या होता है, ताकत होता है ना। तो ये एक तरीके की ताकत ही है। अब किसकी ताकत है, Electricity की ताकत या फिर उन चार्जेस की ताकत था। Electricity की फंडामेंटल यूनिट तो हमारे पास में चार्जेस है ना, तो उन चार्जेस की ताकत या फिर इन चार्जेस में कितनी ताकत है वो हमें बताती है कि करंट का फ्लो कितना होगा, या फिर ये चार्जेस की ताकत बेसिकली फैक्टर है जो कि करंट का फ्लो करवाता है, ठीक है। या तो इलेक्ट्रिक potential होगा, Electricity की potential, potential मतलब Electricity की ताकत, या फिर Electricity की ताकत के बीच में डिफरेंस, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया मुझे कि इलेक्ट्रिक potential या फिर electric potential difference role play करता है इन चार्जेस के फ्लो में। अब सवाल ये आता है कि कैसे करता है, है ना, कैसे करता है। तो अब, अब, अब आप देखो, मान लो मेरे पास में एक चार्ज है क्यू, ठीक है, मान लो मेरे पास में एक चार्ज है क्यू, मुझे इसकी ताकत देखनी ना, मुझे इसकी ताकत देखनी। अभी आपने थोड़ी देर पहले वो प्लास्टिक की रॉड देखी होगी, तो आपने देखा होगा कि पॉलीथीन थी वो अट्रैक्ट हो गई, है ना, पॉलीथीन थी वो अट्रैक्ट हो गई। अब आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि मैं और दूर ले जा रहा हूँ तो पॉलीथीन अट्रैक्ट नहीं हो रही, मैं एक फिक्स डिस्टेंस तक लेके आता हूँ तो वो आ, मतलब अट्रैक्ट होना चालू होती है, है ना, अट्रैक्ट होना चालू होती है, और थोड़ा थोड़ा और दूर लेके जाता हूँ तो अट्रैक्टिव फोर्स डिक्रीज होता जाता है, है ना। वो अट्रैक्टिव फोर्स क्या होता है, डिक्रीज होता जाता है जैसे जैसे मैं उस पॉलीथीन को दूर लेके जाता हूँ या फिर उस रॉड को दूर लेके जाता हूँ, मतलब डिस्टेंस पे डिपेंड कर रही है, है ना। जैसे जैसे दूर जा रहा हूँ वैसे वैसे potential डिक्रीज होता जा रहा है, है ना, वैसे वैसे potential डिक्रीज होता जा रहा है, मतलब उसकी ताकत कम होती जा रही है। भाई ताकत ज्यादा होती तो वो अट्रैक्ट कर लेता, ताकत कम है इसलिए वो अट्रैक्ट नहीं कर पा रहा है, है ना। तो यहाँ पे इस क्यू चार्ज की, इस क्यू चार्ज मतलब उसमें भी चार्ज ही थे, तो यहाँ पे क्यू चार्ज है, इसका potential कैसे होगा, कैसे डिफाइन करेंगे? एक तो डिस्टेंस से डिफाइन करेंगे, है ना, एक तो डिस्टेंस से डिफाइन करेंगे, और हम इसको डिफाइन करेंगे इस चार्ज की एबिलिटी से, ठीक है, इस चार्ज की एबिलिटी से। यहाँ तक मतलब कोई दिक्कत नहीं, समझ में नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, अभी सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। मैं क्या करता हूँ, मेरे को इसका potential निकालना है ना, मेरे को इसका potential निकालना है, तो देखते कैसे निकाल सकते हैं। मैं इसको वहाँ लेके जाता हूँ, मैं एक, एक छोटे से, छोटे से चार्ज को लेके जाता हूँ, कहाँ पे, वहाँ पे लेके जाता हूँ जहाँ पे इसका कोई इन्फ्लुएंस नहीं होगा। एक छोटे से चार्ज को, इसको Q1 मान लो, इसको हम टेस्ट चार्ज बोलते हैं, इसकी रफली यूनिट होती है वन, है ना, वन यूनिट होती है, इसका कोई मतलब ज्यादा कुछ सिग्निफिकेंस नहीं होता। इसके कंपैरिजन में वो बहुत ही ज्यादा छोटा है, या फिर ये उसके कंपैरिजन में बहुत ही ज्यादा बड़ा है, तो उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा, है ना। तो यहाँ पे मेरे पास में एक टेस्ट चार्ज है ना, टेस्ट चार्ज क्या कर रहा हूँ मैं, उसको वहाँ पे रख रहा हूँ जहाँ पे इसकी वजह से उस पॉइंट पे potential जीरो, या फिर इस उस पॉइंट पे इसकी वजह से कोई ताकत का प्रभाव या फिर कोई ऐसा इफेक्ट नहीं दिख रहा है, अट्रैक्टिव हो रहा है या फिर रिपल्सिव, दोनों में से कोई भी फोर्स ऐसा नहीं हो रहा, उसका इफेक्ट नहीं दिख रहा है। दो ही तरीके के फोर्स आ सकते हैं ना, कि एक तो अट्रैक्टिव या फिर एक तो रिपल्सिव, है ना। मैं देख क्या रहा हूँ, मैं देख क्या रहा हूँ, चार्जेस के बीच में रिपल्शन या फिर अट्रैक्शन देख रहा हूँ, मतलब फोर्स को मेजर कर रहा हूँ ना, तो, तो मैं उसका potential डिफाइन ही फोर्स से करूँगा ना, क्योंकि उसकी कैटेगरी या फिर उसका एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर या फिर उसका एक फैक्टर ही वही है कि वो फोर्स लगा रहा है, और कुछ तो चीज ही नहीं दिख रही ना मेरे को। फोर्स लगा रहा है अट्रैक्टिव या फिर रिपल्सिव, तो उसका potential मैं अट्रैक्शन या फिर रिपल्शन से डिफाइन करूँगा। भाई ज्यादा अट्रैक्ट करेगा तो ज्यादा potential, कम अट्रैक्ट करेगा तो कम potential, है ना। तो यहाँ पे इस चार्ज की वजह से potential कितना होगा, जीरो, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे कोई अट्रैक्टिव और रिपल्सिव फोर्स ही नहीं है। जैसे जैसे मैं इसको यहाँ पे लेके आऊँगा, है ना, जैसे जैसे मैं इसको यहाँ पे लेके आऊँगा, मान लो मैं इसको यहाँ पे लेके आ गया, तो ये इसके ऊपर फोर्स लगाना चालू कर देगा, है ना, इसके ऊपर फोर्स लगाना चालू कर देगा, भले ही कैसा भी है, अट्रैक्टिव है रिपल्सिव है, उससे उससे मुझे अभी कोई लेना देना नहीं है, है ना। तो मैं इसको लेके जा रहा हूँ, मैं इसको पकड़ा, भाई हवा में तो ऐसे अपने आप से चल के तो जाएगा नहीं, मुझे ही पकड़ के लेके जाना पड़ेगा। तो मैंने इसको पकड़ा और जैसे जैसे मैं इसके पास आऊँगा, इसका इसके ऊपर फोर्स इंक्रीज होता जाएगा, है ना। जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगी घटेगी, डिस्टेंस कम होगी, वैसे वैसे फोर्स इंक्रीज होता जाएगा, है ना, इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी आ रही है। तो जैसे जैसे मैं डिस्टेंस डिक्रीज कर रहा हूँ, वैसे वैसे ये फोर्स की वैल्यू इंक्रीज होती जा रही है, है ना। तो यहाँ तक मुझे समझ में आया। तो मेरे को क्या करना है, इसको जैसे जैसे मैं पास लेके जाऊँगा, या तो अगर अट्रैक्टिव होगा तो इसको अंदर खींचेगा जैसे जैसे मैं और पास लेके जाऊँगा, और अगर रिपल्सिव होगा तो ये इसको पीछे धकेलेगा, तो मुझे और पुश करना पड़ेगा, है ना। तो कुल मिला के मेरे को इसको यहाँ पे लाने के लिए एक एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ेगा, है ना। मुझे एक एक्स्ट्रा वर्क, मुझे एनर्जी देनी पड़ेगी अंदर, ताकि मैं इसको यहाँ पे ला सकूँ, है ना। तो अगर रिपल्सिव होगा तो वैसे ही पीछे चला जाएगा, है ना, तो मुझे और धक्का देना पड़ेगा। अट्रैक्टिव होगा तो एकदम से खींच लेगा, तो मुझे पहले थोड़ा बहुत उसको खींच के रखना पड़ेगा ताकि वो एकदम स्टेबली जा सके, है ना। तो ये इसके, इसको यहाँ से यहाँ पे लाने में मैंने मान लो वर्क किया डब्ल्यू, ठीक है, डब्ल्यू वर्क डन किया, मैंने मान लिया कि मैंने डब्ल्यू वर्क डन किया। ये डब्ल्यू जो वर्क डन है, ये डब्ल्यू जो वर्क डन है, वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा? देखो भाई किस किस के ऊपर डिपेंड कर सकता है। एक ही डब्ल्यू, अगर इस चार्ज का, इस चार्ज की वैल्यू बहुत ज्यादा हो गई, इस चार्ज की वैल्यू बहुत ज्यादा हो गई, तो ऑब्वियसली बात है ये या तो अट्रैक्टिव है फिर रिपल्सिव फोर्स ज्यादा लगाएगा, है ना भाई, ये तो मान रहे हो ना, इस चार्ज की वैल्यू ही ज्यादा हो गई तो ये अट्रैक्टिव और रिपल्सिव फोर्स बहुत ज्यादा लगाएगा, बहुत ही ज्यादा लगाएगा। तो मतलब कि work done is directly proportional to इस चार्ज की वैल्यू, जितना ज्यादा चार्ज होगा उतना ज्यादा मुझे वर्क डन करना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे इस क्यू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और मान लो यहाँ पे potential आ रहा था इस पॉइंट पे जब मैं लेके आया ना, तो इस पे potential आया कितना, वी, ठीक है, इस पे potential कितना आया, वी, क्योंकि वहां से वहां पे जीरो है, वहां पे जीरो क्योंकि उसका इन्फ्लुएंस नहीं है, और यहाँ पे जैसे जैसे मैं इसकी डिस्टेंस घटाई, मान लो इस पॉइंट पे इस, इस पॉइंट पे we potential है, इसको ए पॉइंट माना मैंने, तो इस ए पॉइंट पे कितना potential आया, वी ए, ठीक है। चलो अब ये W एक और चीज के प्रोपोर्शनल होगा, एक तो Q के प्रोपोर्शनल है और इसके इस VA की भी प्रोपोर्शनल होगा ना, VA के प्रोपोर्शनल भी होगा, मतलब यहाँ पे इस पॉइंट पे कितना ज्यादा potential है, अगर ज्यादा potential होगा तो मुझे और ज्यादा वर्क डन करना पड़ेगा भाई, इतनी ज्यादा ताकत है वहां पे, जितनी ज्यादा ताकत होगी तो मुझे उस पॉइंट पे ले जाने के लिए और ज्यादा ताकत और ज्यादा वर्क डन करना पड़ेगा। तो इस पॉइंट पे अगर ज्यादा potential है तो मुझे और ज्यादा वर्क डन करना पड़ेगा, है ना। तो वर्क डन एक और चीज के प्रोपोर्शनल है, दैट इज वी, या फिर उस पॉइंट पे जो भी पॉइंट है मेरे पास में उसका potential, ठीक है। तो potential के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और क्यू चार्ज है, इस चार्ज के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो डब्ल्यू ये मतलब एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है, अगर चार्ज बढ़ाऊंगा तो उस पॉइंट पे potential भी बढ़ जाएगा, ये तो कॉमन सेंस की बात है, है ना। तो डब्ल्यू किसके प्रोपोर्शनल आया, V into Q के, ठीक है, V into Q। अब प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाया, इक्वल टू आ गया W equals to V Q, ठीक है। तो V equals to कितना आया, W upon Q, ठीक है, V equals to कितना है, W upon Q। तो मेरे पास में इस पॉइंट पे मान लो A पॉइंट था ना, तो VA पे कितना potential आया, A पॉइंट पे कितना potential आएगा, W अपॉन Q के बराबर। जितना ज्यादा मैं वर्क डन करूंगा और अपॉन में जितनी ज्यादा इस चार्ज की वैल्यू होगी इतना आ, मतलब उस पॉइंट पे potential आएगा। तो यहाँ पे इस पॉइंट पे कितना potential हुआ, VA, ठीक है, चलो मैंने मान लिया। और VB पे कितना होगा, VB पे कितना होगा भाई, इधर मान लो WA वर्क था और यहाँ से यहाँ पे सेम वही चीज कर रही है, यहाँ पे मान लो WB वर्क हो गया, तो VB कितना होगा, WB upon Q, charge तो वही है ना, है ना।
ठीक है, डब्ल्यू बी अपॉन क्यू और डब्ल्यू ए अपॉन क्यू। अब ये तो आ गया यहाँ का potential और यहाँ का potential, ये हो गया Electric potential। अब हमें डिफाइन करना है Electric potential difference क्या होता है, है ना, डिफरेंस क्या होता है। चलो Electric potential difference भी एक ही चीज है। इधर क्या है, मैं मेरे को मान लो Electric potential difference मतलब एक, एक या दो पॉइंट के बीच की ताकत का डिफरेंस निकाला, तो मुझे यहाँ की ताकत पता है, मुझे यहाँ की ताकत पता है, मुझे इन दोनों के बीच का डिफरेंस निकालना, तो भैया इसके और इसके बीच की डिफरेंस निकालूँगा, इन दोनों को माइनस कर दो, यहाँ के potential को और यहाँ के potential को माइनस कर दो, तो मेरे को V B minus V A करना पड़ेगा वी बी का potential difference निकालने के लिए ए के बराबर में या फिर ए के कंपेरिजन में, है ना। तो W B upon Q minus W A upon Q, तो potential कितना है, one upon Q common, W B upon W A, V B minus V A. तो ये आया potential difference इस और इस पॉइंट के बीच में, और मुझे इस और इस पॉइंट मतलब उल्टा करना होता तो V A minus V B कर दो, उधर W A minus W B हो जाता, दोनों सेम चीज है, है ना। तो ये आया मेरे पास में Electric potential difference और Electric potential। अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ कि Electric potential जो हमने निकाला ना, वो भी एक तरीके का potential difference ही है। देखो कैसे, यहाँ पे वी ए कितना आया, डब्ल्यू अपॉन क्यू आया ना, डब्ल्यू ए अपॉन क्यू मान लो, चलो आपकी, आपकी इच्छा, आप खुश रहो, है ना। तो यहाँ पे ये आया, तो मैं इधर मान लो जीरो से माइनस करता हूँ तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा ना, अभी थोड़ी देर के लिए सुनो, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा जीरो से माइनस किया तो, है ना। तो अगर यहाँ पे मैं ध्यान से देखूँ, वी ए माइनस जीरो क्या है, वी ए माइनस जीरो क्या है, वी ए माइनस जीरो, यहाँ के potential और यहाँ के potential के बीच में डिफरेंस, क्योंकि वहाँ पे तो जीरो है ना, तो यहाँ के और यहाँ के potential के बीच में डिफरेंस मेरे पास में ये आ गया। तो ये भी एक तरीके का potential difference ही है, क्योंकि यहाँ पे जीरो की जो वैल्यू है ना वो नलीफाई हो गई, भाई जीरो ऐड करो सब्ट्रैक्ट करो कोई बात नहीं ना, मल्टीप्लाई करने पे सारी चीजें जीरो हो जाती है, ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे तो कुछ नहीं हो रहा है, कोई कोई इफेक्ट आ ही नहीं रहा है। तो हमें यहाँ पे Electric potential difference ही दिया हुआ है, या फिर Electric potential difference ही निकाला, लेकिन हमने नाम दे दिया Electric potential, वहाँ के बीच का potential, क्योंकि वहाँ पे जीरो था, ठीक है। और वो जो पॉइंट होता है ना वो इन्फिनिटी होता है। ट्वेल्थ क्लास में आओगे तब आप पढ़ोगे इस potential की वैल्यू में या फिर इस potential के फॉर्मूला में अपॉन में एक्स आता है, इस वजह से वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो हो जाता है, तो वहाँ पे potential कितना होता है, जीरो, ठीक है। तो ये आया मेरे पास में Electric potential difference, समझ में आया? Electric potential और Electric potential difference दोनों सेम चीज़ है, लेकिन अलग अलग चीज़ें बता दी, क्योंकि वहाँ पे जीरो आ रहा था Electric potential में। हो ठीक है, चलो ये हो गया हमारे पास में। अब हम एसआई यूनिट भी निकाल लेते हैं कुछ, है ना, एसआई यूनिट भी निकाल लेते हैं। इसकी एसआई यूनिट होती है is volts, जिसको हम डिनोट करते हैं वी से, ठीक है, वी से डिनोट करते हैं। एसआई यूनिट इसकी वोल्ट होती है। और जब हमने पढ़ा था ना सर्किट, सर्किट में यहाँ पे बैटरी लगाते हैं ना, ये प्लस और माइनस, ये प्रोवाइड करता है ये potential difference. इधर के और इधर के बीच में potential difference होता है, यहाँ के और यहाँ के बीच के पोटेंशियल में कुछ डिफरेंस होता है, इस वजह से यहाँ पे कुछ पोटेंशियल है, यहाँ पे कुछ कम है, तो यहाँ से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर होगा, या फिर यहाँ से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर होगा, क्योंकि पोटेंशियल में डिफरेंस है, ताकत में डिफरेंस है, है ना, ताकत में डिफरेंस है तो ताकत मतलब ताकत में डिफरेंस है तो वो पुश करेगा, है ना, यहाँ पे ज़्यादा ताकत है, यहाँ पे कम ताकत है तो वो ज़्यादा पुश करेगा। मान लो ऐसे यहाँ पे ज़्यादा, ऐसा मान लो कि यहाँ पे ज़्यादा पानी है और यहाँ पे कम पानी है, एक पाइप से जोड़ दिया तो वो इक्वल हो जाते हैं, है ना। इस वजह से मेरे पास में वो जो फ्लो ऑफ वाटर होता है ना, वो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन मान लो। सो, यहाँ तक मुझे समझ में आया कि ये क्या होता है बेसिकली पोटेंशियल और potential difference. अभी तक के लिए इतना ही रखते हैं, लेक्चर की लेंथ बहुत बड़ी हो गई होगी, है ना। तो अगले लेक्चर में मिलेंगे किसके साथ में, आ, अगले वो सर्किट डायग्राम्स के साथ में, है ना, सर्किट डायग्राम्स के साथ में, और ओम्स लॉ पढ़ेंगे हम। आ, चलते हैं, ठीक है, पढ़ाई करा करो, ठीक है, चलो बाय बाय।